ख्रीस्त में माता पिता और भाइयों बहनों, आज हम पवित्र मरियम के जन्म का पर्व मनाने के लिए एकत्र हुए हैं, जो हमारे ईसाई धर्म का एक महत्वपूर्ण घटना है। हमारे कैथोलिक कलीसिया में हम केवल तीन लोगों के जन्मदिन मनाते हैं, यीशु, मरियम और योहन बपतिस्ता। हम यीशु का जन्म इसलिए मनाते हैं क्योंकि वे हमारे उद्धारकर्ता है। उनके आने से हमें मुक्ति और परमेश्वर के राज्य में नया जीवन मिला। लेकिन हम मरियम और योहन बपतिस्ता का जन्म दिन क्यों मनाते हैं? क्योंकि इन दोनों का जन्म परमेश्वर की विशेष कृपा और योजना के कारण हुआ था, ताकि यीशु का इस धरती पर आना संभव हो सके। योहन चैप्टर थ्री वर्स सिक्सटीन में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर ने संसार को इतना प्रेम किया कि उसने अपना एकलौते पुत्र को दे दिया। इस पुत्र जो आत्मा में है को मानव रूप में आना था, इसलिए परमेश्वर ने मरियम को चुना और उन्हें यीशु की माता बनने के लिए तैयार किया। इसलिए मरियम का जन्म हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सेंट लुइस डी मॉन्फोर्ट ने कहा, यदि आप फल चाहते हैं तो आपको पेड़ के पास आना होगा। अगर आप यीशु चाहते हैं तो आपको मरियम के पास आना होगा। मरियम का जन्म हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है, क्योंकि उनके माध्यम से ही हमें परमेश्वर का पुत्र मिला। मरियम के जन्म मरियम के जन्म का यह पर्व हमें अपने जीवन पर सोचने का मौका देता है। भी उनकी तरह परमेश्वर की इच्छा को स्वीकार करने के लिए तैयार है। क्या हम भगवान के योजना पर भरोसा कर सकते हैं, भले ही हमें पूरी तरह से समझ न आए? आइए आज के दिन हम अपने आप को भगवान के प्रति समर्पित करें और मरियम के विश्वास और मरियम के विनम्रता और प्रेम के रास्ते पर चलने की कोशिश करें। हमारी स्वर्गीय माता हमें हमेशा अपने पुत्र यीशु मसीह के पास ले जाइए। आप सभी को इस पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं। Happy feast.